नमस्कार दोस्तों, Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल में मैं आपका स्वागत करूँ। आज मैं बताने आपको जा रहा हूँ सपनों का रहस्य। अगर आपके सपने में सांप दिखता है तो इसका मतलब क्या है? कहते हैं कि आपका सुबह देखा हुआ सपना सच होता है, जो आप सुबह चार से छः बजे के बीच देखते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हमारी बॉडी हमारे शरीर में होने वाले बदलाव को पहले ही महसूस कर देती है। ठीक उसी तरह हमारे दिमाग की बात है, हमारा मन हमें कुछ संकेत देता है कि आपके जीवन में क्या बदलाव होने वाले हैं सपनों की मदद से। कई बार सपने अपने संकेत को दर्शाने के लिए आते हैं, कई बार अपने दिन भर मन में होने वाले विचारों से आते हैं। तो आज हम सपने में सांप देखने का मतलब जानेंगे। रात को आने वाले ख्वाब में सांप को देखना डरावना, मन को बेचैन करने वाला होता है। आखिर मेरे सपने में सांप देखने का मतलब क्या है? आज हम आपको बताएँगे सपने में सांप देखना शकुन या अपशकुन। सबसे पहले शुरुआत करते हैं सपने में सांप का काटना का मतलब। अगर आपके सपने में सांप काटता है तो आपको संभल कर रहना चाहिए। आपके जीवन में ऐसा कुछ होने वाला है जिसका आपको कोई अंदाजा नहीं है। सपने में सांप मारना या सांप को पकड़ना। अगर आप अपने सपने में सांप को पकड़ते हो या फिर सांप को मारते हो तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में आप बहुत ही जीत हासिल करने वाले हैं। ख्वाब में सांप से डर जाना का मतलब, यदि आप अपने सपने में सांप से डर जाते हो तो इसका मतलब है आपको आपका कोई करीबी वाला ही आपका विश्वासघात करेगा। सांप और नेवले की लड़ाई देखना। यदि आपके सपने में सांप और नेवले की लड़ाई आपको दिखती है तो इसका मतलब यह है कि आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। नींद में सांप छत से गिरते हुए देखना। नींद में सांप छत से गिरते हुए अगर आप देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपके घर में किसी को बीमारी हो सकती है। नींद में सांप के दांत देखना। यदि आपके नींद में सांप के दांत दिखते हैं तो आपको आपका नज़दीकी रिश्तेदार आपको धोखा देने वाला है या फिर आपको नुकसान पहुंचाने वाला है। सांप का बिल में जाना। यदि आपके सपनों में सांप अपने बिल में जाते हुए दिख रहा है तो यह शुभ शकुन है कि आपको जल्द ही धन संपत्ति मिलने वाली है। सपने में बड़ा सांप दिखने का मतलब, यदि आपके सपने में बड़ा सांप नजर आ रहा है तो, तो आपका जीवन संकट में है।
और अगर इस सांप के चंगुल से निकल जाते हो या उसे मार देते हो तो आपके जीवन में आने वाले बड़े संकट से आप बचने वाले हो। सपने में सफ़ेद सांप का दिखना। यदि आपके सपने में सफ़ेद नाग का दर्शन होता है तो आपके घर में सुख शांति रहने वाली है और कोई खुशखबरी आने वाली है। तो आज मैंने आपको बताया सपने में अगर सांप दिखे और किस अवस्था में दिखे और कैसे दिखे उसके बारे में मैंने आज आपको बताया। अगर आप इसी तरह के ज्ञानवर्धी जानकारियाँ जानना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल Gyan Ki Baatein को सब्सक्राइब कर लें ताकि वो सारी महत्वपूर्ण जानकारी आप तक मिलती रहे, जिससे आप और आपके फैमिली स्वस्थ खुशहाल रहें। धन्यवाद।